CBSE की तरह सीआईएसई ने कंफर्म कर दिया है या उनके स्कूलों ने अब बता दिया है, और जो वार्निंग आज स्कूलों में स्टूडेंट को दी गई है और हम लोगों को भी कंपेल किया गया है कि अब मंथली स्टूडेंट के अटेंडेंस का चार्ट निकालिए और यह पीडीएफ फॉर्मेट में होने के साथ साथ आपके जेपीजी फॉर्मेट में यानी पिक्चर फॉर्मेट में होने चाहिए, जो व्हाट्सएप पर डाल दिए जाएंगे और स्टूडेंट को भेज दिए जाएंगे। और एक पूरा एक्सेल सीट निकलेगा स्टूडेंट के अटेंडेंस का मंथली वाइज, तीन मंथ के बाद, सिक्स मंथ के बाद और प्री बोर्ड एग्जामिनेशन से पहले। मैं कहना क्या चाह रहा हूँ या आपको इससे क्या मैसेज जाता है कि इस बार कंफर्म कर दिया गया है कि CBSE की तरह सीआईएसई के स्टूडेंट भी कोरोना से उबर चुके हैं, मतलब कोरोना पीरियड ओवर हो चुका है और स्टूडेंट के मंथली प्रोग्रेस रिपोर्ट बनेंगे और ट्राई मंथली मतलब कि तीन मंथ पर उनके प्रोग्रेस रिपोर्ट के साथ अटेंडेंस चार्ट भी बनेंगे और जो स्टूडेंट 75% अटेंडेंट रहेंगे स्कूल में उन्हीं को बोर्ड एग्जामिनेशन में बैठने का मौका दिया जाएगा। इससे पहले तक कोविड के प्रोटोकॉल के कारण स्टूडेंट को 2022 में और एक अनएक्सेप्शनली 2023 में ऐसा कहा गया कि अटेंडेंस इज नॉट कंपलसरी। कुछ स्कूल इस बात के लिए 60 टू 70% तक फोर्स देते रहे, लेकिन अभी से मैं बता दे रहा हूं कि बहुत सारे ऐसे स्कूल जो कि स्टूडेंट को लास्ट समय में इस बात के लिए रेकनिंग कराएंगे, उनके साथ चेजिंग आउट करेंगे और क्लियर भाषा में कह दूं तो आपको टॉर्चर और ब्लैकमेल करने की कोशिश करेंगे कि 75% अटेंडेंस है कि नहीं है। इससे पहले तक 2020 और 21 में तो ऐसा नहीं हुआ, लेकिन 2020 के बोर्ड एग्जामिनी के साथ कहा गया था कि 70% तक अटेंडेंस है, दैट इज गुड। लेकिन इस बार 2023 में कहा जा रहा है कि आपके 75% तक कंपल्सरी अटेंडेंस होने चाहिए और अगर ये अटेंडेंस 75% या इससे कम होते हैं उस कारण में आपको मेडिकल सपोर्ट लगाने होंगे, यानी ऐसे डेटा देने होंगे या ऐसे सर्टिफिकेट देने होंगे या ऐसे प्रूफ देने होंगे जिनसे ये पता चलेगा कि स्टूडेंट के जो सपोर्ट है वे किस तरह से वैलिड है, और अगर ये वैलिड रीजन नहीं दिए जाते हैं या स्टूडेंट की ओर से जो भी एनफ प्रूफ नहीं दिए जा सकते, तो उस कंडीशन में स्टूडेंट के जो बोर्ड एग्जामिनेशन में बैठने को लेकर कई सारे प्रॉब्लम खड़े किए जा सकते हैं स्कूलों के द्वारा, और स्कूल फाइनल टाइम में ऐसा करेंगे। इसलिए इन बातों को ध्यान रखने की ज़रूरत है। ICSE एंड ISC के बोर्ड एग्जाम के साथ साथ क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ के स्टूडेंट के लिए भी ये जो इन्फॉर्मेशन आया है वो अंडर एट स्टैंडर्ड तक के लिए तो है ही ICSE में, लेकिन इलेवेंथ ट्वेल्थ तक के लिए नाइन्थ से लेकर ये रिपोर्ट करने का मतलब है कि अब ये पूरी तरह से एक वार्निंग या अलर्ट या कॉन्शियसनेस आपको प्रोसेस है। इसी बीच ये दो बुक है ओसवाल पब्लिकेशंस के, जो कि काफ़ी उपयोगी है ISC के एंड ICSE के लिए, जिसमें monthly chapter wise subjective objective के साथ साथ न्यूमेरिकल्स और जितने भी डिटेल हैं लेटेस्ट सिलेबस पर आधारित है, जिसका काफ़ी डिस्काउंट मिल रहा है अमेजॉन पर, जिसका लिंक भी दे दिया गया है। तो यदि आप वहाँ से परचेज करते हैं तो हंड्रेड परसेंट इस समय बेनिफिट मिलने जा रहा है। कुछ बुक पर जैसे सोशल स्टडीज के हो गए, हिस्ट्री सिविक्स और ज्योग्राफी के हो गए, ह्यूमैनिटीज में तो फिफ्टी परसेंट तक डिस्काउंट है, तो आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब भी।